नमस्ते दोस्तू, वेलकम टू ममाजाटरू सावन की सभी को बहुत सारी शुप कमना है वैसे तू बहुत से राज्जों में सावन का मेना शुरू हो गया है लेकिन महाराष्ट्रा में आमोसा के बाद अभी सावन जो है वो लगने वाला है तो इसे शुरावन का मेना महाराष्ट्रा में कहते है तो इस शुरावन के मेने में शुजी के लिए जो जोद बनती है वो हमारी महाराष्ट्रियन परंपरा में उसे किस तरह से बनाते है वो आज आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ जो मेरी दादी मा सासुमा ये जो जो है वो किस तरह से बनाते हैं और उसे कब कहा कैसे लगना है वो भी बताने वाली हूँ तो हम बहुत सी चीजे रेसिपी शेयर करते हैं तो कुछ स्पिरिच्यूल जो हमारी पारमपारी बाते हैं वो शेयर करने का छोटा सा प्रयास में इस वीडियो से कर रही हूँ तो सबसे पहले हमें कपास रूई जो होती है वो लेकर उसमें से कपास के जो बीज होते हैं वो निकाल लेने हैं आप चाहें तो नई रूई जो मिलती हैं वो आप ले सकते हैं और उससे इस तरह से बीज निकाल कर हमें उसको साफ कर देना है जो कुछ भी उसमें कच्रा होता है वो भी निकल कर उसको इस तरह से हलका करना है ताकि उसका सूत जो है धागा अच्छे से निकल पाए इसके बाद अगर आपके पास बस्म होगा तो बस्म या फिर इस तरह से एक अच्छगन का चोक मिलता है वो लेकर हाथ में लगाना है ताकि वो हाथ को चिपके ना इस तरह से आपको सूत निकलना है दागा उसका दिरे-दिरे कीच कर हलके आतों से निकालना है और यह सूत जब दागा बन जाए तो उपर से नीचे से एक-एक और उपर से एक इस तरह से तीन दागे आपको लेने हैं तो इसे तीन दागे को बेल बाती कहा जाता है एक दो और यह तीन उपर से नीचे से एक और फिर से उपर से एक इस तरह से तीन धागों को मिला कर यह बेल बाती जो है वो बनती है तो ये बाती आप तुलसी के पास भी लगाने के लिए महाराष्ट्रा में यूज करते हैं हर रोज शाम को जो हम तुलसी को दिया लगाते हैं इसमें भी यही बाती का यूज किया जाता है तो इस तरह से सारी बाती जो बनाई जाती है और इस तरह की सवासो बाती जो है, वो हमें बनाने हैं, तो सवासो बाती एक साथ इस तरह से बना कर हमने तयार किये, उसको एक धागे से बानना होता है, तो ये सवासो बाती बेल बाती जोड़ कर जो बाती बनती है, उसे शिवजी के लिए जोद केते, शिवजी की जोद केत लगाते हैं और एक तीज में जिसे आप तीज कहते हम हारताली का कहते तो ये लगाते तो एक तो तीन चार और ये 6 छोद बनाई हुई है तो आगे की वीडियो में इसके में आपको सोंबर के दिन किस तरह से जलाते हैं वह बताने वाले हो धैंक यूर वोच्चिंग ओम नमस्षिवाय